दोस्तों, मैं रितेश कुमार उपाध्याय मेरे YouTube channel Ritesh L I C advisor में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। ग्राहक को रिस्कवर का फायदा देने के लिए एल I C में कई तरह के riders बने हुए हैं। यह riders विकल्प के रूप में होते हैं। ग्राहक चाहे तो यह riders ले सकता है और यदि चाहे तो इन riders को छोड़ भी सकता है। तो भारतीय जीवन बीमा निगम का अभिकर्ता होने के नाते यह आवश्यक हो जाता है कि आपको इन सभी riders के विषय में पूरी जानकारी हो। तो दोस्तों, खास आपके लिए आज से riders की जानकारी देने के लिए यह एक नई सीरीज शुरू करने जा रहा हूं। अलग अलग वीडियो में अलग अलग riders के विषय में जानकारी दी जा रही है और मुझे यकीन है कि यह जो जानकारी है आपके लिए उपयोगी सिद्ध होगी और इसका लाभ आप अपने ग्राहकों तक पहुंचा पाएंगे। दोस्तों, आज की अपनी इस पहली वीडियो में एल I C के Accidental Death Benefit Riders के विषय में हम लोग समझेंगे। तो यदि आप इस जानकारी को चाहते हैं तो फिर इस वीडियो को आखिर तक ध्यान से देखते रहिए। साधारण तौर पर जब एक अभिकर्ता फील्ड में किसी ग्राहक से बात करता है तो अधिकतम यह कहता है कि सर, यदि ग्राहक की मृत्यु एक्सीडेंट के कारण होती है तो उसको एक्सीडेंट से मिलने वाले जो फायदे हैं वो इस प्रकार से मिलेंगे। और इसके बाद एजेंट Accidental Death Benefit के बेनिफिट्स को अपने ग्राहक को बताना शुरू कर देता है। लेकिन साथियों, क्या आप जानते हैं जीवन बीमा की भाषा में एक्सीडेंट होता क्या है? दोस्तों, जीवन बीमा की भाषा में एक्सीडेंट को परिभाषित करने के लिए इसको आप इस प्रकार से समझ सकते हैं। यदि ग्राहक की मृत्यु किसी बाहरी वस्तु से होती है, उस समय घर्षण होता है और वह विजिबल हो, यानी वह जो घटना है वह दिखाई दे, इसे हम एक्सीडेंटल डेथ कहेंगे। अदरवाइज उसको नॉर्मल डेथ माना जाएगा। उदाहरण के लिए मैं यहाँ पर दो घटनाओं का जिक्र करता हूँ। जैसे मान लीजिए एक कोई व्यक्ति है जो अपने घर में बिजली के तार का कनेक्शन सही कर रहा है। अचानक उस बिजली के तार से करंट उस आदमी को टच कर जाता है और उसके कारण इस व्यक्ति की डेथ हो जाती है। यह पहली घटना है। दूसरी घटना जो कि इससे मिलती जुलती है उसको मैं आपके सामने रखता हूँ। सपोज that बरसात का समय है, एक आदमी सड़क पर किसी एक स्थान से दूसरे स्थान तक गुजर रहा है, बारिश का पानी किसी गड्ढे में इकट्ठा है और जैसे ही वह आदमी उस पानी की चपेट में आता है उस आदमी को भी बिजली का करंट लगता है और वह डेथ कर जाता है। इन दोनों ही घटनाओं में एक एक्सीडेंटल है और एक नॉर्मल है। तो क्या आप बता सकते हैं इनमें से कौन सी घटना एक्सीडेंटल है, कौन सी घटना नॉर्मल है? चलिए सबसे पहली घटना के विषय में हम समझते हैं। पहली घटना में जो व्यक्ति है वह बिजली के तार पर कार्य कर रहा था और बिजली का जो करंट है तार के माध्यम से उसके शरीर तक पहुंचता है। अब यदि कोई व्यक्ति बिजली के तार पर कार्य करेगा तो एक्सीडेंट का जो पहला नियम है वो यह कहता है कि जो मृत्यु का कारण है वह बाहरी वस्तु हो। बाहरी वस्तु मतलब जो बिजली का तार है वह बाहरी वस्तु हो गई। दूसरा चीज, घर्षण होना चाहिए। तो जब बिजली का करंट किसी व्यक्ति को लगता है तो वहां घर्षण उत्पन्न होता है। तीसरा चीज विजिबल हो, जहां पर शरीर के जिस हिस्से पर करंट टच किया होगा वह विजिबल होगा, दिखाई देगा। अर्थात यह जो पहली घटना है इसको एक्सीडेंट माना जाएगा। अब दूसरी घटना का जिक्र करते हैं। दूसरी घटना में आदमी सड़क से गुजर रहा है, किसी गड्ढे में पानी भरा हुआ है। जैसे ही वह पानी के चपेट में आता है तो वहां पर क्या होगा, घर्षण होगा। दूसरा चीज, मृत्यु का कारण बाहरी वस्तु है, यह भी घटना हो रही है, लेकिन जिस जगह पर चोट लग रही है वह विजिबल नहीं है। अर्थात जो दूसरी घटना है उस घटना को एक्सीडेंटल नहीं माना जाएगा। दोस्तों, मैंने यह एग्जाम्पल के लिए एक उदाहरण आपके सामने रखा है। बेहतर होगा कि इसका क्रॉस चेक आप अपने अधिकारियों से कर सकते। एक्सीडेंटल लाभ मिलने के लिए कुछ और भी नियम इसके साथ लागू होते हैं। यह एडिशनल नियम क्या है? घटना अचानक होनी चाहिए। दूसरा चीज, अप्रत्याशित हो, यानी उस घटना की संभावना भी पहले से न रही हो, और अनिच्छित हो, यानी उसमें इच्छा शक्ति का इन्वॉल्वेशन नहीं होना चाहिए। तो इस प्रकार से यदि घटना घटती है तो उसको लाइफ इंश्योरेंस की भाषा में एक्सीडेंटल क्लेम माना जाएगा। दोस्तों, आइए अब समझते हैं कि addb rider लेने के बाद ग्राहक को क्या फायदे होंगे। तो सबसे पहले प्रश्न यह उठता है कि addb rider ग्राहक को कितना दिया जा सकता है। तो दोस्तों, addb rider मैक्सिमम मूल बीमा धन के बराबर दे सकते हैं या तो फिर उससे कम दे सकते हैं। उदाहरण के लिए जैसे मान लीजिए आपने किसी क्लाइंट को दस लाख का बीमा दिया है तो उसको मैक्सिमम दस लाख रुपए का addb rider दे सकते हैं या फिर दस लाख रुपए से कम का सम इंश्योर्ड addb rider का हो सकता है। अब जैसे मान लीजिए किसी क्लाइंट ने addb rider ले लिया है और उस क्लाइंट का एक्सीडेंट हो जाता है, लेकिन उस एक्सीडेंट के कारण उसकी मृत्यु तत्काल नहीं होती, लेकिन उस एक्सीडेंट की वजह से यदि उसकी मृत्यु एक सौ अस्सी दिन से पहले होती है तो भी जो मूल बीमा धन है उसके जो लाभ उसके नॉमिनी को मिलेंगे, उसके अलावा जितने सम इंश्योर्ड का addb rider दिया जाएगा वह भी मिलेगा। इसको उदाहरण से समझ लेते हैं। जैसे मान लीजिए दस लाख रुपए का मूल बीमा है और उसके साथ आपने अपने क्लाइंट को दस लाख रुपए का addb rider भी दिया हुआ है। अब सपोज that उस क्लाइंट की जो मृत्यु है वह एक्सीडेंट के कारण होती है। अब यह मृत्यु तत्काल हो जाए या फिर उस एक्सीडेंट की वजह से ही मृत्यु हो, लेकिन जिस डेट में एक्सीडेंट हुआ है उस डेट में न होकर एक सौ अस्सी दिन के भीतर होती है, तब भी दस लाख रुपए का एडिशनल addb rider वाला जो सम इंश्योर्ड है वह उसके नॉमिनी को दिया जाएगा। यहाँ पर एक महत्वपूर्ण जानकारी आपको होनी ही चाहिए। जैसे होता क्या है कि सपोज that आपने किसी क्लाइंट की पॉलिसी सेल की हुई है और उसको addb rider दिया हुआ है, तो जो मूल पॉलिसी है, मूल पॉलिसी में एक महीने का ग्रेस पीरियड मिलता है। यदि क्लाइंट की प्रीमियम समय से जमा नहीं होती है तो भी जो मूल पॉलिसी है उसका रिस्क कवर चलता रहता है, कंटिन्यूअस रहता है। यदि क्लाइंट ने अपने पॉलिसी की प्रीमियम दो साल, तीन साल या पांच साल जमा कर दी होती है तो रिस्क कवर में एल आई सी द्वारा कुछ रियायत दी जाती है, लेकिन यह जो रियायत है यह रियायत addb rider के लिए लागू नहीं होती है। यदि आप इसको साधारण भाषा में समझें तो इसको आप इस प्रकार से समझ सकते हैं कि addb rider का बेनिफिट तभी मिल सकता है जब क्लाइंट की पूरी प्रीमियम पूरी तरह से जमा हो, खास तौर से जिस समय एक्सीडेंट हो रहा है उस समय। यदि उसकी मृत्यु उस एक्सीडेंट के कारण उस समय नहीं होती है, एक सौ अस्सी दिन के भीतर ही होती है, तब भी जिस समय एक्सीडेंट हो रहा है उस समय तक उस क्लाइंट की प्रीमियम जमा होनी चाहिए। भले ही बाद में उसकी प्रीमियम जमा न हुई हो तो भी वह पॉलिसी कवर लेगी। दोस्तों, addb rider के लिए एज ग्रुप का रूल दिया हुआ है, वह क्या है आइए अब इसको समझते हैं। तो मिनिमम एंट्री एज होती है अठारह साल, यानी यदि कोई व्यक्ति जिसकी अठारह साल उम्र कंप्लीट हो चुकी है वह addb rider ले सकता है। मैक्सिमम एंट्री एज है पैंसठ या नियरर बर्थ डेट के हिसाब से, लेकिन addb rider के लिए जो मैच्योरिटी एज है वो है सत्तर साल, यानी सत्तर साल की एज तक ही addb rider का बेनिफिट मिल सकता है, उसके बाद नहीं मिल सकता। और जो addb rider का मिनिमम टर्म है यानी कम से कम पांच साल का टर्म आपको देना ही देना होगा। यहाँ भी एक बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है जिसे आपको होना बहुत जरूरी है। जैसे सपोज that आप किसी बच्चे का बीमा किए हैं और उसकी पॉलिसी पच्चीस साल तीस साल की उम्र में कंप्लीट होने वाली है, तो जब आप बच्चे की पॉलिसी करते हैं तो उसको addb rider नहीं दे सकते। लेकिन जैसे ही वह बच्चा अठारह साल की उम्र कंप्लीट करता है तो यदि वह अठारह साल का व्यक्ति चाहे कि मुझको addb rider चाहिए तो वह एल आई सी में एप्लीकेशन देकर इस rider का बेनिफिट ले सकता है। इसकी जो प्रीमियम एल आई सी लागू करती है वह प्रीमियम क्लाइंट को जमा करना होगा। या फिर यदि आपने किसी की पॉलिसी सेल की, पॉलिसी सेल करते समय आपने उसको addb rider नहीं दिया हुआ है और बाद में अगर आप इस rider को देना चाहते हैं तो यह कार्य भी आप कर सकते हैं। दोस्तों, यहाँ पर एक और भी जानकारी है जो आपको होनी ही चाहिए addb rider के विषय में, और वो यह है कि जैसे मान लीजिए आपने किसी क्लाइंट को addb rider दे दिया और वह क्लाइंट बाद में ऐसा चाहता है कि नहीं भाई मुझको addb rider की प्रीमियम ज्यादा लग रही है या मुझको इसमें फायदा समझ में नहीं आ रहा है, तो यदि क्लाइंट चाहे तो इस addb rider को कैंसिल भी कर सकता है। लेकिन यदि क्लाइंट एक बार addb rider को समाप्त कर देता है, कैंसिल कर देता है, तो फिर दोबारा उसको अपने पॉलिसी टर्म में इस addb rider का बेनिफिट नहीं मिल पाएगा। आइए अब समझते हैं यदि किसी कारण से क्लाइंट की पॉलिसी लैप्स हो जाती है तो लैप्स कंडीशन में यह जो पॉलिसी है इस पॉलिसी से addb rider का बेनिफिट नहीं मिलेगा। बाद में जो मूल पॉलिसी है उस मूल पॉलिसी को रिवाइव कराते समय ही यह पॉलिसी रिवाइव होगी, यानी addb rider की जो प्रीमियम है वह अलग से रिवाइव नहीं होगी, वह जब भी रिवाइव होगी तो जो मूल पॉलिसी है उसी के साथ रिवाइव होगी। दोस्तों अब सबसे महत्वपूर्ण बात यह होती है कि एलआईसी इस addb rider के लिए क्लाइंट से कितना चार्ज लेगी। तो एलआईसी ने addb rider के लिए लिखा हुआ है कि यदि एक हजार रुपए का addb rider कोई व्यक्ति लेना चाहता है तो उसको चालीस पैसा प्रीमियम में बढ़ाकर देना पड़ेगा और यह जो चालीस पैसा है यह सालाना दर के हिसाब से लागू होगा। लेकिन यदि कोई व्यक्ति पुलिस डिपार्टमेंट में कार्य करता है और वह addb rider का लाभ लेना चाहता है और वह भी ड्यूटी के दौरान कार्य करते समय, तो ऐसे व्यक्ति को भी addb rider का लाभ दिया जा सकता है, लेकिन उसकी जो दर होगी वह होगी अस्सी पैसा वार्षिक प्रति हजार बीमा धन पर। यानी जहां सामान्य जो दर है, यानी जहां सामान्य व्यक्ति के लिए एक हजार बीमा के लिए चालीस पैसा सालाना देना पड़ता है, वहीं यदि पुलिस डिपार्टमेंट से कोई व्यक्ति है और वह addb rider लेना चाहता है ताकि ड्यूटी के दौरान यदि उसके साथ कोई हादसा होता है तो वहां पर उस व्यक्ति को अस्सी पैसे प्रति हजार बीमा धन पर सालाना प्रीमियम देना होगा, लेकिन इसका लाभ अर्धसैनिक बलों को नहीं दिया जा सकता है। दोस्तों आइए अब समझते हैं कि किसी व्यक्ति को मैक्सिमम addb rider कितना दे सकते हैं। तो यदि आपका कोई ऐसा ग्राहक है जिसको आपने जीवन शिरोमणि प्लान दिया हुआ है या फिर उसके पास जीवन शिरोमणि पॉलिसी है, तो ऐसे ग्राहक को मैक्सिमम दो करोड़ तक का addb rider दिया जा सकता है, जिसमें एक करोड़ जीवन शिरोमणि प्लान से और उसके बाद जो एक करोड़ है वह उसकी जितनी भी दूसरी पॉलिसियां हैं उसके अंतर्गत उसको दिया जा सकता है। लेकिन यहाँ पर एक बात जानने वाली और भी है, यदि किसी ग्राहक ने अलग अलग पॉलिसियों में addb rider लिया हुआ है और वह जो rider है वह दो करोड़ से ज्यादा है, तो शुरुआती दौर से जो क्लाइंट ने पॉलिसी ले रखी है उसके हिसाब से addb rider का पेमेंट किया जाएगा। अब आइए दूसरे मुद्दे को समझते हैं। जैसे मान लीजिए कोई ऐसा ग्राहक है जिसने जीवन शिरोमणि प्लान नहीं लिया है, तो उसकी जितनी भी पॉलिसियां हैं उन सभी पॉलिसियों को मिलाकर मैक्सिमम एक करोड़ का addb rider दिया जा सकता है। दोस्तों यहाँ पर एक चीज जानना आपके लिए और जरूरी है, एलआईसी ने addb rider के लिए लिखा है कि निगम अतिरिक्त राशि का भुगतान करने के लिए उत्तरदायी नहीं होगा यदि बीमा धारक की मृत्यु निम्नलिखित कारणों से होती है तब। इसमें पहला जो कारण एल आई सी ने दिया हुआ है वह यह दिया हुआ है कि यदि बीमा धारक की मृत्यु जानबूझकर स्वयं को चोट पहुंचाने के कारण होती है या फिर आत्महत्या का प्रयास करने के कारण होती है, पागलपन या अनैतिकता के कारण से होती है या फिर शराब की वजह से होती है, नशीली दवा या मादक पदार्थ के प्रभाव से होती है, यदि इन सभी कारणों से ग्राहक की मृत्यु होती है तो वह addb rider के अंदर कवर नहीं किया जाएगा। दूसरा चीज क्या है, यदि ग्राहक की मृत्यु दंगों में, नागरिक उपद्रव में, विद्रोह में, युद्ध में, अब यह युद्ध चाहे घोषित हो या अघोषित हो, किसी तरह के आक्रमण में, किसी तरह का शिकार करने में, पर्वतारोहण में, यदि इस कारण से ग्राहक की मृत्यु होती है, किसी प्रकार का दौड़ भाग करने में, पैराग्लाइडिंग या पैराशूट में भाग लेने में या किसी साहसिक खेलों में भाग लेने के परिणाम स्वरूप चोट लगता है और उसके कारण से अगर मृत्यु होती है तो वह भी addb rider के अंतर्गत लाभ नहीं पा पाएगा। तीसरा कारण क्या दिया है कि जीवन बीमा द्वारा आपराधिक इरादे से कानून का उल्लंघन करने के परिणाम स्वरूप यदि ग्राहक की मृत्यु होती है तो भी वह addb rider के अंतर्गत कवर नहीं की जाएगी। अगला कारण एल आई सी ने यहाँ पर दिया हुआ है, सशस्त्र बलों या सैन्य सेवा में बीमाकृत व्यक्ति के रोजगार से उत्पन्न हो, चाहे युद्ध घोषित हो या नहीं। यदि जीवन बीमित ड्यूटी पर नहीं रहने के दौरान किसी दुर्घटना का शिकार हो गया था या हमारे देश में प्राकृतिक आपदाओं का मुकाबला करने के दौरान किसी बचाव कार्य में शामिल था तो यह अपवर्जन लागू नहीं होता है। यदि इसको उदाहरण के रूप में रखा जाए तो सशस्त्र बल या फिर सैन्य सेवा में लगा हुआ अगर कोई व्यक्ति है तो कोई घोषित या अघोषित युद्ध में अगर हिस्सा लेता है तो उसका कवर भी इस rider के अंतर्गत नहीं होगा। इसका दूसरा पार्ट यहाँ पर दिया हुआ है कि अर्धसैनिक बलों के अलावा किसी भी पुलिस संगठन में पुलिस ड्यूटी जो कि प्रशासनिक कार्य में शामिल नहीं है में लगे होने में उत्पन्न हो। इसको साधारण तौर से ऐसे समझ सकते हैं कि यदि कोई पुलिस बल का व्यक्ति है और उसने बीमा पॉलिसी ली है और उसने अस्सी पैसे प्रति हजार जो सालाना प्रीमियम है यदि वह उसको पे कर रहा है तब तो उसकी मृत्यु किसी भी कारण से होगी, वह कवर होगा। लेकिन यदि उसने चालीस पैसे वाला ऑप्शन लिया हुआ है और उसकी मृत्यु प्रशासनिक कार्यों में होती है तो वहां पर addb rider का जो कवर है वो नहीं होगा। यहां पर एल आई सी ने अगला कारण लिखा है, जबकि इस addb rider का बेनिफिट नहीं मिलेगा यदि क्लाइंट का एक्सीडेंट होता है और उस एक्सीडेंट के कारण ही मृत्यु होती है, लेकिन जो मृत्यु का समय है वह यदि एक सौ अस्सी दिन के बाद होता है, ऐसी कंडीशन में भी यह पॉलिसी एक्सीडेंटल कवर नहीं करेगी। अब दोस्तों आइए अगली चीज को समझते हैं कि यदि किसी क्लाइंट की मृत्यु एक्सीडेंट के कारण हो जाती है, उसने addb rider लिया हुआ है, तो वहां पर ग्राहक के कौन कौन से दस्तावेज आपको एल आई सी में जमा करने पड़ेंगे। तो यहाँ पर पहला है एफ I R की प्रमाणित प्रति आपको जमा करनी पड़ेगी। दूसरा है पुलिस अन्वेषण रिपोर्ट की जो प्रमाणित प्रति है उसको देना होगा। तीसरा है पंचनामा की प्रति देनी पड़ेगी। चौथा है पोस्टमार्टम की जो रिपोर्ट है वह भी आपको एल आई सी में जमा करना होगा। यदि दुर्घटना न्यूज़पेपर में छपी है तो जो न्यूज़पेपर में छपी हुई घटना है तो उसकी कटिंग भी क्लेम पेपर के साथ आपको सबमिट करना होगा। यदि बीमा धारक की मृत्यु दुर्घटना के कारण होती है जिसमें कि वह गाड़ी चला रहा था, तो ऐसी कंडीशन में ड्राइविंग लाइसेंस की फोटोकॉपी देनी पड़ेगी। इसके बाद यदि पुलिस अधिकारियों को दुर्घटना की सूचना नहीं दी जाती है, जैसे मान लीजिए कुत्ता या सांप के काटने की वजह से बीमा धारक की मृत्यु हो जाती है, तो कुछ वैकल्पिक प्रमाण पत्र आपको देने होंगे। उसमें क्या हो सकता है, जिन लोगों ने दुर्घटना को देखा है, दुर्घटना के समय मौजूद थे, उन प्रत्यक्षदर्शियों का बयान देना पड़ेगा, ग्राम सेवक या सरकारी अधिकारी का हलफनामा। तो इस प्रकार के दस्तावेज एल आई सी में देने पड़ सकते हैं। इसके बाद जो हॉस्पिटल में ट्रीटमेंट हुआ है उस ट्रीटमेंट का रिकॉर्ड भी आपको एल आई सी में जमा करना पड़ेगा। इसके साथ यदि एल आई सी चाहे तो कोई और भी दस्तावेज आपसे मांग सकती है, और यदि कोई दस्तावेज इसके साथ और भी मांगा जाता है तो वह ग्राहक को जमा करना पड़ेगा। तो दोस्तों, मैं यह उम्मीद करता हूं कि addb rider के विषय में अब आपको लगभग संपूर्ण जानकारी हो गई होगी। दोस्तों, आखिरी में मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि एक बार इसके विषय में संपूर्ण जानकारी लेने के लिए addb rider के सर्कुलर को जरूर पढ़ें। यदि आपको यह वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो के नीचे जो बनी हुई है लाइक की बटन, उस पर क्लिक करें। और यदि आपके मन में कोई कंफ्यूजन हो रहा हो तो इस वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट के जरिए आप हमें अपनी समस्या बता सकते हैं। हमारा प्रयास होगा हम आपकी समस्या का समाधान शीघ्र अतिशीघ्र करने की कोशिश करेंगे। और यदि आप इसी तरह की जानकारी भविष्य में भी पाना चाहते हैं तो इसके लिए आपको हमारे इस YouTube channel Ritesh L I C advisor को सब्सक्राइब कर लेना चाहिए। और यदि आपने हमारे चैनल को पहले से सब्सक्राइब कर रखा है तो उसके लिए thank you very much. Channel पर पोस्ट सभी वीडियो को बारी बारी से आप ध्यान से देखें, उसको अपने ग्राहकों के साथ डिस्कस करें और यदि कोई समस्या समझ में आती है तो वीडियो के कमेंट सेक्शन में कमेंट के जरिए आप हमें अपनी समस्या दे सकते हैं। दोस्तों, मुझे पता है आप अपने कीमती समय में से समय निकालकर हमारी वीडियो को देखते हैं, इसके लिए मैं आपका दिल से आभारी हूँ। धन्यवाद। Thank you very much.